औज़बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम व्यूअर्स और सब्सक्राइबर दोस्तों को मेरा सलाम पेश करते हुए आज आपके लिए एक हैरत अंगेज़ अमल लेके आया हूँ, जो कि हुक्का है। मेरे बहुत सारे दोस्तों की रिक्वेस्ट थी कि आप कोई हुक्का भी अमल बताएं जो कि बहुत ही mujarrab हो, तो उनके रिक्वेस्ट पे लेके आया हूँ मैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरे दोस्त इससे फ़ायदा उठाएंगे और जायज़ के लिए करेंगे। ठीक है, मैं आपको अमल का तरीक़ा बताता हूँ। हुक्का हैरत अंगेज़ अमल, जो कि हैरत में डाल दे। आपको करना क्या है, जुमा की नमाज के बाद में अलग एक जगह पर बैठकर बखूर ज़ोहरा सुलगा कर, यानी मुश्क, ज़ाफ़रान, ऊद, संदल, जैसे कि खुशबू आती है, बखूर, ऊद, संदल, इन खुशबुओं को जला लेना है। सफ़ेद एक कागज़ पर इस तरह नक्श लिखकर इसके चारों तरफ हरूफ मीम इस तरीके से लिखे जाएं। मैं आपको आगे दिखाता हूँ कैसे लिखना है, क्या लिखना है। मैं ये तरीक़ा पढ़ के दिखा देता हूँ किताब से, शक की गुंजाइश ना हो। किताब में अमल होते हैं और किताब ये बहुत ही पुरानी किताबें होती हैं, इसमें आपको शक ना हो, इसलिए पर्चा लेकर लिखकर मैं भी बता सकता हूँ और रट सकता हूँ मैं भी, ऐसा करो ऐसा करो। नहीं, मैं कोई बड़ा आमिल बन के नहीं दिखाना चाहता, मैं काम करके देता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी मेरे यहाँ पे यूट्यूब में जितने भी मेरे कस्टमर्स हैं जिन्होंने काम कराया है, अल्हम्दुलिल्लाह वो खुश हैं, दुआएं देते हैं। तो मैं आपको सीधा सीधा बता देता हूँ किताब से, फिर मैं जो काम करता हूँ उसके बाद में, कराने के बाद में ही मालूम होएगा ना। तो ठीक है, मैं अमल की तरफ लेके जाता हूँ। आपको लिखना है हरूफ मीम इस तरीके से लिखे जाएं कि मुसलसल यकसा मिहाज पर चालीस अदद पूरे हो जाएं। मीम का सिरा बाहर और धड़ नक्श के अंदर दाखिल होते जाएं। नक्श बनाकर पहले नाम मतलूब का माँ वालिदा, लेकिन फिर अदद पूरा करें, फिर इसके बाहर हुरूफ, फिर इस कागज़ को बखूर कर मतलूब के दिल पर तसव्वुर, दिल पर तसव्वुर करना है। तसव्वुर करके करके इसे छू कर तह करके एक सफ़ेद मुर्गी के अंडे जो पहले एक दिन लाकर ज़रा सा सुराख करके सफ़ेदी जर्दी निकाल कर साफ करके रखा हुआ हो। तो मैं आपको समझाता हूँ, आपको एक अंडा लाना है, एक अंडा एक दिन पहले लाना है। इस अमल को करना है जुम्मा के दिन नमाज के बाद। जुमेरात के दिन एक अंडा लाना है, उसमें थोड़ा होल करके उसमें से जर्दी और सफ़ेदी निकाल लेनी है आपको। ठीक है, फिर आगे बताता हूँ मैं। मुर्गी के अंडे जो पहले एक दिन लाकर ज़रा सा सुराख करके सफ़ेदी जर्दी निकाल कर साफ करके रखा हुआ हो, इसमें भी बखूर दे दिया जाए और ये नक्श इसमें बंद किया जाए। जो टुकड़ा अंडे का अलहदा किया है इस पर जमा कर मोम से हवा बंद कर दिया जाए। जैसे कि आपने अंडे में होल किया, उसका छिलका निकलता है, उस छिलके को आप अलग से निकाल लें, फिर आप उसमें मोम जमा दें। एक मोम मिलता है पंसारी के पास में, अगर नहीं है आपके पास में तो आप मोमबत्ती वाला मोम ही लेकर उसको पुर कर सकते हैं, ये सब चीज़ें डालने के बाद में उसमें। फिर एक आबखूर जदीद में रखकर इस पर पाकीज़ा रेत भर दे, भरकर पुर कर दिया जाए कि तमाम छुप जाए। फिर नमाज अदा करें और कहें आग के नज़दीक, कहीं आग के नज़दीक दफन किया जाए। इस अंदाज पर सात दिन तक सिर्फ गर्म रहे, जल ना जाए। बस बेअज़नी अल्लाह, बेअज़नी ताला, बेअज़नी अल्लाह ताला मोहब्बत आशिक की माशूक के दिल में पेवस्त और कायम हो जाएगी कि तमाम उम्र तालिब से जुदा ना हो सकेगा। यानी कि एक ही बार इस तरह अमल को करना है, फिर उसका महबूब उससे जुदा नहीं होगा। ये अमल मुजर्रबुल मुजर्रब है। यहाँ देखिए, ये अमल मुजर्रबुल मुजर्रब है, सिर्फ हक हलाल काम के वास्ते इजाज़त है। नक्श ये है। अभी आपको मैंने यहाँ से पूरा पढ़ के सुनाया। आपको इसमें समझने में अगर कोई गलती हो रही है, समझ नहीं आ रहा है, तो मैं आपको एक बार यहाँ पे जूम करके स्क्रीनशॉट के जैसा देता हूँ। मेरे ख्याल से क्लियर नहीं आ रहा है, अभी देख लें। नमाज जुम्मा से पेशतर अलग गोशा व बखूर, हालांकि नमाज से पहले का बताया है, नमाज जुम्मा से पेशतर, पेशतर मतलब के जाने से पहले। मेरा वीडियो शायद क्लियर नहीं आ पा रहा है, हाँ देख लीजिए, पढ़ लीजिए। नमाज जुम्मा से पेशतर अलग गोशा व बखूर ज़हरा सुलगा कर यानी मुश्क ज़ाफ़रान ऊद संदल सफ़ेद कागज़ पर इस तरह नक्श लिखकर इसके चारों तरफ हुरूफ मीम इस तरीके से लिखे जाएं कि मुसलसल एक सा मिहास पर चालीस अदद पूरे हो जाएं। मीम का सिरा बाहर हो और धड़ नक्श के अंदर दाखिल होते जाएं। नक्श बनाकर पहले नाम मतलूब के मावालिदा, लेकिन फिर अदद पूरा करें। फिर इसके बाहर हुरूफ मीम पर इस कागज़ को बखूर देकर मतलूब के दिल पर तसव्वुर करें से करके तह करके इस सफ़ेद मुर्गी के अंडे जो पहले एक दिन लाकर ज़रा सा सुराख करके सफ़ेदी जर्दी निकाल कर साफ करके रखा हुआ हो, इसमें भी बखूर दे दिया। मतलब जला के बखूर का धुआं दे देना है, बखूर इसमें डालना नहीं है, दे दिया जाए और ये नक्श इसमें बंद किया जाए। जो टुकड़ा अंडे का अलहदा किया है इस पर जमा कर मोम से हवाबंदी कर दिया जाए, मैंने समझाया है पहले। फिर एक बार एक आब अखूर जदीद में रखकर इस पर पाकीज़ा रेत भर दें, भरकर पुर कर दिया जाए। मतलब कि फिर थोड़ा सा बखूर का धुआं देकर पाक रेत उसमें भर देनी है उस नक्श के साथ। अभी मैं आपको लेके चलता हूँ नक्श और आदत के पास।
ये देखिए, ये जो मीम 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 है, यहाँ पहले आपको क्या करना है, जो बीच में वालिदा ई है, यहाँ वालिदा पहले शुरू क्या करना है आपको, वालिदा का नाम लिखना है। किसका नाम? नाम मतलूब माँ वालिदा, मतलूब का नाम जिसे आप चाहते हो, ज़िंदगी भर उसका साथ निभाना चाहते हो, तमाम ज़िंदगी उसी के साथ गुजारना चाहते हो, उसे धोखा नहीं देना चाहते, उससे बहुत इंतहा प्यार करते हो, बेहद इंतहा प्यार करते हो, और किसी के लिए ये अमल करके अपना हासिल कर लेने के बाद में कोई धोखा देने का ख्याल अगर आया तो अल्लाह की पूछ होगी, अल्लाह का अजाब आपको आ पकड़ेगा। देख लीजिए ये चालीस मीम है, ये जो मीम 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 का नक्श बना है, ये चालीस मीम लिखने हैं। और फिर जैसे अदद भरे हैं आपको एक दो तीन जैसे भी ये भरे हुए हैं, इसी तरीके से यहाँ पर ये अदद, यहाँ पर ये अदद भरने हैं। और इसको क्या करना है आपको, इस पर्चे को ही अंडे के अंदर डालना है और अंडे के अंडे के अंदर डालकर आपको जो मैंने तरीक़ा बताया है, सफ़ेदी में वो मतलब वो सफ़ेदी निकाल कर जर्दी निकाल कर इसको डालकर बखूर का धुआं देकर उसको ज़मीन में दफनाना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजलो करम से सात दिन भी ना गुजरेंगे, मतलूब आपकी मोहब्बत में बेइंतहा बेकरार हो जाएगा और फिर आप उसे धोखा ना दें, क्योंकि आपके सिवा उसको फिर कोई अच्छा नहीं लगेगा। मुजर्रबुल मुजर्रब है, बुज़ुर्गों का आजमाया हुआ है, बहुत ही जलाली किताब है। अभी आप किताब का नाम पूछते हो, कहीं कहाँ से लाओगे आप किताब? ये सौ साल की किताब है, कहाँ से लाओगे किताब है ये? और बहुत सारे अमल हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप जानना चाहते हैं कि AMLIYAT से क्या क्या काम होते हैं, किस तरह से अल्लाह ताला को राज़ी कर सकते हैं, क्या क्या ज़िक्रों से मुवक्किल हासिल होते हैं, क्या क्या अमल हैं किताबों में। कोई ऐसा ये नहीं है कि किताब में नहीं है। और अल्लाह ताला ने तो फरमाया है, सूरह बकरा में फरमाया है कि अपने इल्म से दूसरों का भला किया करो। तो मैं सिर्फ आपको ये कहता हूँ कि हलाल के लिए करें, हक के लिए करें, नाजायज़ के लिए ना करें। हक के लिए अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, बहुत सारे मेरे सब्सक्राइबर, मेरे दोस्त फ़ोन कॉल्स करके पूछते हैं, ये एक वाहियात बेवाहियात सवाल होता है जो कि कितने दिन में हो जाएगा। अरे यहाँ पल की खबर नहीं, कल की खबर पूछता है इंसान। उम्मीद पे दुनिया कायम है, जो काम करते हैं ज़ाया नहीं जाता, थोड़ा सब्र करना है, रास्ते बनते हैं। नूरानी अमल है ये, नूरानी अमल से बेशक अमल लगता ही है, वक्त लगता है। हाँ, अगर वक्त आमिल बता भी दे इकतालीस दिन, इक्कीस दिन, वो बताता इसलिए है कि आपको सब्र हो।
और आप क्या होते हो, बेसब्रे होकर क्या करते हो, मायूस हो जाते हो और अमल और किताब और ख़ुद को भी कहते हो, हमें नहीं करना आया, फिर किताब में था, ऐसा कुछ नहीं है। अमल एक बार हो जाता है तो हो जाता है, तीर कमान से निकल गया तो निकल गया। हालांकि सही वक्त का इंतज़ार आपको करना है और अमल ज़ाया नहीं जाता है। ये आपको मैं फिर से कहता हूँ, अमल किसी भी आमिल का ज़ाया नहीं जाता है। अगर आप करते हैं, अगर आप भी तरीक़े से करते हैं तो ज़ाया नहीं जाएगा, थोड़ा वक्त लगेगा, बहरहाल कामयाबी ज़रूर मिलेगी। मैं समझता हूँ कि मेरे दोस्तों को ये तरीक़ा और ये वीडियो पसंद आई होगी। मैं थोड़ा जलाली अमलात करता हूँ तो मुझे थोड़ा बात करने का तरीक़ा थोड़ा मेरा ऐसा ही है। मैं समझता हूँ कि मेरे सब्सक्राइबर जानते हैं, जो भी फ़ोन करते हैं उनसे मैं कैसे बात करता हूँ वो अलग बात है, और वो ख़ुद जानते हैं कि मैं जवाब सबको देता हूँ। हाँ, मेरा नंबर देता हूँ मैं आपको। अगर किसी को ये अमल समझ में नहीं आया या फिर अगर कोई नहीं कर पाता है, मेरे से कराना चाहते हैं, तो मेरा नंबर है plus nine one nine seven four zero six four six zero one seven. और जो आमिल हजरात मुझसे बात कर कर कहते हैं कि अमल बताओ हमने किए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह लगे हैं, तो उन आमिल हजरात से भी मैं बताता हूँ कि ये अमल करें, जिसको भी करके दे अल्हम्दुलिल्लाह mujarrabul mujarrab कामयाबी ज़रूर मिलेगी। मैं समझता हूँ कि मेरे वीडियो को आपने वक्त बहुत दे दिया है और मैंने भी बहुत वक्त ले लिया है, क्योंकि अमल बड़ा है और तरीक़ा भी ज़्यादा था इसका। तो अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इंशाअल्लाह इसके बाद वाले अमल जो मैं लेके आऊँगा, जैसे आप बताएंगे वैसे लेके आऊँगा। अल्लाह हाफिज़, वस्सलाम।